तो हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे आज के एक और न्यू वीडियो में। तो दोस्तों, सीमाओं को तोड़ने हुए कुछ नया करने की चाह सबके भीतर होती है, लेकिन यह चाह इनके जैसी हो तो स्थिति अपने आप अटपटी लगने लगती है। हम बात कर रहे हैं दुनिया के पाँच ऐसे अजीब जोड़ों की जो अपनी ज़िंदगी में कुछ नया करने के चक्कर में ब्लेंडर कर बैठे। इनके पर सबको हैरानी होती है। तो दोस्तों, आज के वीडियो में हम टॉप फाइव ऐसे ही अजीबो गरीब जोड़े को बारे में जानने वाले हैं। तो दोस्तों, बने रहिए हमारे साथ। तो दोस्तों, इस लिस्ट में पाँचवें नंबर पर आता है आदमी की फैंटेसी दुल्हन। इस जापानी दुल्हन के बारे में जानकर तो आपको यकीन ही नहीं होगा। दरअसल इस शख्स ने किसी जीवित इंसान से नहीं बल्कि एक काल्पनिक दुनिया के कैरेक्टर से शादी की है। दरअसल इस शख्स को वीडियो गेम खेलने का ज़बरदस्त चुस्का लगा था, बस उसकी उसी लत ने ऐसा करने में पर मजबूत कर दिया। वह कभी अपनी कल्पना भरी दुनिया से बाहर नहीं निकल पाया। उसने नवंबर 2009 में नेने एनएस गासाफी नामक एक कंप्यूटर गेम के कैरेक्टर से शादी कर ली थी। लंबे वक्त तक यह खबर काफ़ी चर्चा में रही थी। दुनिया का सबसे लंबा और सबसे छोटा कपल। यह है दुनिया का सबसे लंबा और सबसे छोटा कपल। दुनिया के सबसे लंबे आदमी सुल्तान कोसम को अपनी बेटर हाफ तलाशने में काफ़ी दिक्कतों का सामना कराना पड़ा। वह बेहद नीरस हो चुके थे। दरअसल सुल्तान का कद आठ फीट तीन इंच लंबा है, जो इससे आड़े आ रहा था, लेकिन उनकी तलाश खत्म हो गई। उन्हें पत्नी के रूप में मर्डर डिबो का साथ मिल गया, जो उनकी हाइट से लगभग तीन फीट छोटी है। दोनों की उम्र के भी कम दस साल का अंतर है। इन दोनों की जोड़ी को लोग किसी चमत्कार से कम नहीं मानते थे। तो दोस्तों, इस लिस्ट में तीसरे नंबर पर आती है एफिल टावर से शादी करने वाली महिला। अपने रोमांटिक माहौल के लिए पेरिस खासा मशहूर है। यहाँ पर विश्व प्रसिद्ध लैंडमार्क एफिल टावर स्थित है। पूरे संसार के लोग इसे देखने आते हैं। लेकिन ये बात आपको थोड़ी अजीब लगेगी कि यहाँ एक महिला को इस पर्यटक स्थल से इतना प्यार हो गया कि उसने एफिल टावर से ही शादी करने की ठान ली थी। बता दें, यह महिला सैनिक रह चुकी है। आज इस महिला के नाम के एफिल शब्द जुड़ गया है। इस महिला का काम एरिका लातौर, जिसे अब लोग एरिका लातौर एफिल कहकर पुकारते थे। तो दोस्तों, अब हमारी लिस्ट में दूसरे नंबर पर आते हैं लाश बनी दुल्हन से शादी। इस शख्स ने तो पूरी दुनिया को सोच में डाल दिया था जब इसने एक मरी हुई औरत से शादी की। भला ऐसा भी कोई करता है। थाईलैंड के चैडिल डेफी नामक इस शख्स की गर्लफ्रेंड की 10 साल पहले एक कार एक्सीडेंट में मौत हो गई। कहते हैं कि चिल्ड्रन ने अपनी गर्लफ्रेंड को शादी करने से इनकार कर दिया था, जिसके बाद उसकी गर्लफ्रेंड की मौत हो गई। अपनी प्रेमिका की यूँ दुनिया छोड़कर जाने के चैडिल बेहद आहत हुआ था। इसके बाद उसने फैसला किया कि वह अपनी गर्लफ्रेंड की लाश से शादी करेगा। साल 2002 में चैडियल ने अपनी गर्लफ्रेंड की लाश के साथ शादी की। बताते हैं कि इस दिन उसकी गर्लफ्रेंड का फ्यूनरल था। तो दोस्तों, आखिर में दादी माँ की उम्र की औरत से शादी करने वाला पहले नंबर पर आता है। अपने ऑड रिलेशन के चक्कर में काइल जोस नामक एक शख्स टॉय बॉय के नाम से मशहूर हो गया है। काइल की उम्र महज इकतीस साल की है, जब उन्होंने अपनी उम्र से तीन गुना बड़ी उम्र की महिला से शादी की, जो दुनिया की नज़र में बेहद चौंकाने वाली थी। हालाँकि काइल की नज़र में उनका रिश्ता प्यार पर बरकरार है। वे कहते हैं कि मार्जोरी मैककॉल, जो इक्यानवे वर्ष के साथ उनका रिश्ता बेहद अच्छा चल रहा है।